प्रश्ण तीन चित्र में R1 बराबर 10 Ohm R2 बराबर 40 Ohm R3 बराबर 30 Ohm R4 बराबर 20 Ohm और R5 बराबर 60 Ohm है प्रतिरोधकों के इस विन्यास को 12 वोल्ट से संयोजित किया जाता है हमें इस प्रश्ण में दो चीजें पता करनी है पहला भाग है इसका कि परिपत में कुल प्रतिरोध कितना है और दूसरा हमें ग्याद करना है कि परिपत में प्रवाहित कुल विद्युद्धारा तो चलिए इस प्रश्ण का हल देखते हैं हल जैसा कि हम इस परिपत में देख सकते हैं कि R1 और R2 समना आंतर क्रम में हैं. उसी प्रकार R3, R4 और R5 भी समना आंतर क्रम में हैं. और ये जो प्रतिरोधों का समूह ये श्रेणी क्रम में हैं. साथ में 12 वल्ड की बैटरी है और ये अमीटर. तो सबसे पहले हमें यदि तुल्य प्रतिरोध ग्याद करना है तो मान लेते हैं कि माना R1 वो R2 के लिए तुल्य प्रतिरोध R' है तब इसका मान हमें ग्याद करने के लिए क्या लेना होगा एक बटे R' बराबर होगा एक बटे R1 धन एक बटे R2 चलिए इसका मान रख लेते हैं तो एक बटे आरवन का मान है दसों और आटू का मान है चालीसों इसे सरल कर लें तो हमें मिलेगा चारधन एक बटे चालीस याने की पांच बटे चालीस फिर आगे देखते हैं इसे सरल करेंगे तो हमें मिलेगा एक बटे आठ याने कि एक बटे आर डैश बराबर हमको मिल रहा है एक बटे आठ तो हम कहेंगे आर डैश का मान होगा आठ ओम चलिए आगे देखते हैं तो हमने देखा कि R1 और R2 के लिए तुल्य प्रतिरोध हमें R' का मान मिला 8 हो इसी प्रकार हम मान लेते हैं कि R3, R4 और R5 का तुल्य प्रतिरोध R' है तब 1 बटे R' बराबर 1 बटे R3 धन 1 बटे R4 धन 1 बटे R5 चले सबका मान रख लें तो हमें मिलेगा 1 बटे 30 धन 1 बटे 20 धन 1 बटे 60 इसे हल करने पर हमें प्राप्त होगा 2 धन यहां पर 3 और धन 1 इसका मतलब यह हो गया 6 बटे 60 जिसे हम लिख सकते हैं 1 बटे 10 तो हम क्या कहेंगे कि 1 बटे R' हमको मिला है 1 बटे 10 जो की देगा R' का मान 10 ओम चलिए आगे हल करते हैं हमें परिपत का कुल प्रतिरोध ग्याद करना है और हमने देखा था कि R1, R2 जो है वो समनांतर क्रम में है R3, R4, R5 समनांतर क्रम में है और ये जो प्रतिरोधों का समू है ये श्रेणी क्रम में है तो कुल प्रतिरोध को यदि हम R से बताएं कुल प्रतिरोध R बराबर हो जाएगा R' भन R' जिसका मान हमें कितना मिला है R' हमें मिला था 8 ओम और R' मिला है 10 ओम इस प्रकार 18 आर कुल प्रतिरोध जो है वो बराबर हो गया 18 ओम इस प्रकार प्रश्न का पहला भाग हल हुआ चलिए अब हम प्रश्न के दूसरे भाग पे चलते हैं जिसमें हमें परिपत में प्रवाहित विद्धुद्धारा गयात करनी है तो ओम के नियम से हम जानते हैं ओम के नियम से हम जानते हैं कि V बराबर प्रतिरोध गुनेत विद्धुद्धारा यहां से हम विद्युधारा ग्याद कर सकते हैं याने हम इसे लिख सकते हैं I बराबर V बटे R हमारे पास V दिया हुआ है V का मान है 12 वोल्ट और कुल प्रतिरोध अभी हमने ग्याद किया 18 याने कि I का जो मान हमें प्राप्त हुआ है वो 0.67 MPR प्राप्त हुआ इस प्रकार प्रश्ण का दूसरा भाग भी हल हुआ